क्या आपने कभी रेस में भाग लिया है? मेरे ख्याल में ज़रूर कहीं ना कहीं, कभी ना कभी अपने स्कूल डेज़ में या कॉलेज डेज़ में या मैराथन, रनिंग मैराथन या कभी सिटी में होता है, आपके शहर में होता है, ज़रूर दौड़ में भाग लिया होगा। क्योंकि एक ऐसा एक्सरसाइज है जो हम सबों को आ, करना चाहिए। मुझे याद है जब मैं छोटा था तो हमारे स्कूल में रेस हुआ करती थी और एक छोर से दूसरे छोर जाना पड़ता था और जैसी सीटी बजती थी या कुछ इंडिकेशन होता था, हम एकदम से दौड़ते थे। और भाई मैं तो हमेशा पीछे ही रहता था, मतलब दौड़ में मैं उतना आगे नहीं दौड़ पाता था और दूसरे लोग तो दौड़ जाते थे अच्छी तरह से, बहुत अच्छे दौड़ते थे, लेकिन मैं थोड़ा सा पीछे रह जाता था। और दौड़ जो एक ऐसा एक्सरसाइज है जो बहुत सालों से, सदियों से आ, चला आ रहा है और ये दौड़ आजकल भी है। विशेष करके आपने देखा होगा ओलंपिक जब होता है या एशियाड होता है तो आखिरी जो गेम होता है वो दौड़, उसमें ढेर सारे पार्टिसिपेंट्स दौड़ते हैं, बहुत ढेर सारे तो दौड़ते हैं, शुरुआत में बहुत लोग दौड़ते हैं, लेकिन जब तक वो तीन चार किलोमीटर हो जाता है तो धीरे धीरे लोग थक थक करके कोई रोक देता है, कोई धीरे दौड़ता है, कोई दौड़ता ही नहीं है, लेकिन जो सबसे पहले आगे आ जाता है उसी को इनाम मिलता है और वो प्रथम घोषित किया जाता है। तो हमारे देश में भी कई ऐसे धावक हुए हैं, उषा उनमें से एक है, आप जानते हैं, और भी कई लोग हैं जो दौड़ में भाग लेते हैं और बहुत अच्छा एक एक कार्यक्रम होता है। आज मैं आपके सामने इसी को ध्यान में रखते हुए मसीही दौड़ के बारे में बात करना माँगता हूँ। मसीही दौड़, जी हाँ, जिस प्रकार से हम दैनिक जीवन में दौड़ते हैं अपने आ, अपने हालात को, अपने स्वास्थ्य को और अच्छी तरह से रखने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए, हमेशा स्वस्थ रहने के लिए, उसी प्रकार से आत्मिक रीति से स्वस्थ रहने के लिए हम सब मसीही दौड़ में शामिल हैं। और यदि आप विश्वासी हैं, यदि आपने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया है और यदि आप प्रभु को अपना उद्धारकर्ता और प्रभु माना है, तो आप इस दौड़ में शामिल हैं। आप इस दौड़ में शामिल हैं। मैं भी इस दौड़ में शामिल हूँ, क्योंकि मैंने भी प्रभु को कई साल पहले मैंने प्रभु को अपना जीवन दे दिया और आपने भी दिया होगा, और तो इसीलिए तो आपको हम बता रहे हैं मसीही दौड़। और जैसे कि आप इस चित्र में, स्लाइड में देख रहे हैं कि लोग दौड़ रहे हैं और उनका जो निशाना है एक ही गोल है, एक ही निशाना है और वो है क्रूस। वो क्रूस जहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ने अपने आप को हमारे लिए, आपके लिए बलिदान दे दिया ताकि हम भी उस मसीह दौड़ में शामिल हों। और जहाँ तक मसीह दौड़ की शामिलता की बात है, हजारों करोड़ों लोग आज उस मसीही दौड़ में शामिल हैं। और 2000 साल पहले, करीब 2000 साल पहले पौलुस प्रेरित भी इसी बात को आगे ध्यान में रखता था और वो भी इसी बात को लेता था कि वो भी आत्मिक दौड़ में शामिल हैं। जो यूनानी जो कल्चर थी, संस्कृति थी यूनान की, वहाँ पर खेल को बहुत प्रथम स्थान दिया जाता था और धावक या दौड़ने का बड़ा ज़बरदस्त वहाँ पर कार्यक्रम होता था। तो उसी को ध्यान में रखते हुए पौलुस ने ये बात यहाँ पर कही, जो मैं भाग जो परमेश्वर का वचन है आपके सामने पढ़ने की कोशिश करूँगा। और यदि आपके पास बाइबल है तो आप उसको देख सकते हैं, और यदि नहीं तो सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। और ये पाया जाता है पहला कुरिन्थियों, पहला कुरिन्थियों उसका नौ अध्याय चौबीस पद से। पहला कुरिन्थियों उसका नौ अध्याय चौबीस पद से सुनिए। क्या तुम नहीं जानते कि दौड़ में तो दौड़ते सभी हैं, परंतु इनाम एक ही ले जाता है? तुम भी वैसे ही दौड़ो कि जीतो। हर एक पहलवान सब प्रकार का संयम करता है। वे तो एक पुराने मुरझाने वाले मुकुट को पाने के लिए का बात करते हैं, परंतु हम उस मुकुट के लिए करते हैं जो मुरझाने का नहीं। इसलिए मैं तो इसी रीति से दौड़ता हूँ, परंतु बेठिकाने नहीं। मैं भी इसी रीति से मुक्कों से लड़ता हूँ, परंतु उसके समान नहीं जो हवा में पीटता हुआ लड़ता है। परंतु मैं अपनी देह को मारता, कूटता और वश में लाता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि औरों को प्रचार करके मैं आप ही किसी रीति से निकम्मा ठहरूं। बड़ा अच्छा यहाँ पर एक पहलवान का, धावक का चित्रण दिया गया है दौड़ के बारे में। ठीक है, अब हम वापस देख लेते हैं थोड़ा सा टिप्पणी के साथ। तो यहाँ पर लिखा हुआ है चौबीसवें पद में, क्या तुम नहीं जानते कि दौड़ में तो दौड़ते सभी हैं, परंतु इनाम एक ले जाता है। बिल्कुल सही बात है, है ना भाई। दो लोग प्रथम तो आते नहीं है, बहुत ही कम केसेस, एक प्रतिशत से भी कम लोग शायद शायद कभी प्रथम आए, कहीं ना कहीं थोड़ा आगे पीछे हो ही जाता है। लेकिन आपने देखा होगा विशेष करके तीन जो होते हैं बातें, प्रथम, द्वितीय और तृतीय, फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड स्थान आता है, ठीक है। भैया हमारा तो कोई स्थान आया नहीं, हम दौड़ लेते थे थोड़ा बहुत, लेकिन आप में से शायद कोई धावक होंगे तो ज़रूर दौड़ते होंगे और दौड़ना भी चाहिए। लेकिन ये हमारी जो है आत्मिक दौड़ है। क्या तुम नहीं जानते कि सब दौड़ते हैं परंतु इनाम एक ही ले जाता है? तुम भी वैसे ही दौड़ो कि जीतो। अब भाई हम दौड़ते क्यों हैं? अब पहली बात तो हम दौड़ते इसलिए क्योंकि हमारे अंदर इच्छा है भाई दौड़ो, एक्सरसाइज करो, अच्छा है, स्वस्थ बने रहो। लेकिन साथ ही साथ ये भी है कि अगर मैं प्रथम आ जाऊं ना तो कुछ इनाम तो मिलेगा ना, है ना? हा? कुछ इनाम मिलेगा, कप मिलेगा, या कुछ हो सकता राशि भी मिल जाए प्रथम वाले को। हम्म? और इस प्रकार से हम देखते हैं कि दौड़ जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। लेकिन हम दौड़ना ये भी है कि हम इनाम जीतें, है कि नहीं? अब बाइबल में, विशेष करके बाइबल में पांच मुकुट के बारे में कहा गया है, पांच मुकुट के बारे में, ठीक है। लेकिन उनमें से एक मुकुट है जो मुरझाने वाला मुकुट नहीं है, ठीक है। कुछ ऐसे मुकुट होते हैं, पुराने समय में क्या होता था कि ऑलिव ट्री के जो पत्ते होते थे वो मुकुट बना करके जो धावक पहला आता था उसी के सिर पर मुकुट के रूप में दे देते थे। लेकिन क्या होता था कि वो धावक का मुकुट शायद एक हफ्ता से ज़्यादा कहाँ रहता, वो मुरझा जाता और ख़त्म हो जाता है ना। लेकिन हमारे लिए एक मुकुट है जिसके बारे में मैं आपके सामने अभी बातें रखूंगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आप मसीही दौड़ में बड़े विश्वास के साथ दौड़ें। अच्छा, अब अगर मुझे ओलंपिक में भाग लेना है तो ऐसे थोड़ी बोल दूंगा जाके भैया मेरा भी नाम लिख देना ओलंपिक में जाने के लिए। अरे बोले आप कहाँ से भैया, कौन हो तुम, हैं? पहले तुम क्वालिफाई किए कि नहीं? क्वालिफाई करना पड़ेगा आपको, है? अपने शहर में, अपने समाज में, अपने मोहल्ले में प्रथम आना, मोहल्ले में फिर शहर में पहला आना, फिर आपके प्रांत में पहला आना, स्टेट में पहला आना, फिर देश में पहला आना, तब जा करके आपको शायद ओलंपिक में भाग देंगे, क्वालिफाई। तो उसी प्रकार से इसको करने के लिए भैया मुझे अपने बॉडी को, अपने शरीर को क्या करना पड़ेगा? कंट्रोल में रखना पड़ेगा, संयम में रखना पड़ेगा। हर चीज़ जो मुझे पसंद है वो नहीं खाना है, है ना। लेकिन जो मेरे शरीर के लिए पौष्टिक बातें हैं वही मैं खाऊंगा। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए पच्चीसवां पद पौलुस यहाँ पर लिखता है कि हर एक पहलवान क्या करता है? सब प्रकार का संयम करता है। वे तो एक मुरझाने वाले मुकुट को पाने के लिए करते हैं, परंतु हम तो उस मुकुट के लिए जो मुरझाने का नहीं। तो अब देखिए, जैसे मैंने आपको बताया, मुरझाने वाला मुकुट जो कि ऑलिव जो ट्री होता है, उसके पत्ते जो होते हैं, उसका बनाया जाता है और मुरझा जाता है एक हफ़्ते के बाद करीब करीब। लेकिन आप और मैं कौन से दौड़ में हैं? आत्मिक दौड़ में हैं। और भाई साहब, बहन जी, हमें अपने आप को संयम में रखना है। अपने बॉडी को, अपने शरीर को, अपनी आँख को, अपने कान को, अपने जीभ को, अपने नाक को, अपने सब पूरे बॉडी को, अपने हाथ को, अपने पाँव को कंट्रोल में रखना है, संयम में रखना है, तभी जाकर के मैं दौड़ में अच्छी परिपक्वता दिखा सकता हूँ। ये तो बात है। और यहाँ लिखा हुआ है कि मैं एक पहलवान जैसे करता ना, संयम करता हर प्रकार का। अब समोसा किसको पसंद नहीं है भाई? समोसा तो बड़ा अच्छा लगता है, मोमो और भी ढेर सारी ऐसी बड़ी इंटरेस्टिंग टेस्टी चीज़ें होती जो कभी कभी हम रास्ते में खा लेते हैं, ठीक है कि नहीं? अच्छा, अब खा लिया, लेकिन वो पौष्टिक खाना नहीं है। पौष्टिक खाना क्या है? अच्छा दाल भात सब्जी इस प्रकार की। उसी प्रकार से आत्मिक रीति से हमारा पौष्टिक खाना क्या है? परमेश्वर का वचन, वो पौष्टिक खाना है। आ, प्रार्थना वो पौष्टिक हवा है, वो पौष्टिक एक्सरसाइज है। पवित्र आत्मा की अगुवाई, पवित्र पवित्र आत्मा का भर हमारे जीवन में भरना, ये पौष्टिक चीजें हैं जो हमें क्या करेंगी? स्ट्रांग बनाएगी, हमारी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएँगे, पापों से हमें दूर रखेंगे। पवित्र आत्मा का मनन, पवित्र आत्मा का जो संगति, वचन का मनन, ये सब हमें क्या बनाएगी? मसीही दौड़ के लिए क्वालिफाइड करेंगे साहब। और यदि हम उल्टे सीधे चीजों में लगे रहेंगे, शारीरिक अभिलाषाओं में लगे रहेंगे, तो मसीही दौड़ कहाँ से होगी भाई? बिल्कुल भी नहीं होगी। तो इसीलिए तो 26 पद में क्या लिखता है, सुनिए, 26 पद में क्या लिखता है? इसलिए मैं तो इसी रीति से दौड़ता हूं, परंतु बेठिकाने नहीं। मैं भी इसी रीति से मुक्कों से लड़ता हूं, परंतु ऐसी हवा में नहीं। और क्या करता है? अपने देह को मारता कूटता और वश में लाता हूं। आपको अच्छी तरह से पता है, मुझे भी पता है, हमारे जीवन में मसीह दौड़ में शारीरिक अभिलाषा बहुत जबरदस्त आती है। शारीरिक अभिलाषा, टेम्पटेशन, ये हमारे शरीर में पाई जाती है, मेरे शरीर में पाई जाती है, आपके शरीर में पाई जाती है, हम सबों के, हम चाहे विश्वासी क्यों ना हो, लेकिन ये रहता है और इसे हमें कंट्रोल में लाना है। और इसीलिए परमेश्वर का वचन बड़े साफ रीति से कहता है आ, कि भाई आप अपने अंगों को मार डालो, शरीर की अभिलाषाओं को, आँखों की अभिलाषाओं को, अश्लील चित्रों को देखने का बड़ा मन करता है ना कभी कभी है, देखें, मारना है उसको, नहीं, बिल्कुल भी नहीं नहीं तो मैं दौड़ में शामिल नहीं होऊँगा। है, उल्टे सीधे गाने, उल्टे सीधे कार्य, ईर्ष्या घमंड और एक दूसरे को नीचे गिराना, ये क्या है? ये शरीर की अभिलाषाएँ, मन की अभिलाषाएँ, और ऐसे व्यक्ति मसीह दौड़ में शामिल नहीं होंगे भैया। कानाफूसी करना एक दूसरे के प्रति नहीं। ये शरीर की अभिलाषाएँ हैं जो हमें दौड़ में शामिल नहीं करेंगी और हमें मसीह दौड़ में शामिल होना है। दौड़ो और जीतो, ये वचन कहता है। मैं एक पद आपके लिए पढ़ूँगा, कुलूसियों उसका तीन अध्याय और पाँच पद। कुलूसियों उसका तीन अध्याय और पाँच पद, क्या लिखा हुआ है? इसलिए अपने उन अंगों को मार डालो जो पृथ्वी पर है, अर्थात व्यभिचार, अशुद्धता, दुष्कामना, बुरी लालसा और लोभ, जो कि मूर्ति पूजा के बराबर है, और इसी के कारण परमेश्वर का प्रकोप आज्ञा ना मानने वालों पर पड़ता है। भैया, मैं ये अपने लिए भी बोल रहा हूँ और आपके लिए भी बोल रहा हूँ, बहुत जबरदस्त है। ये जो शरीर की अभिलाषाएँ हमारे अंग में हैं, अगर हम इनको कंट्रोल में ना लाएँ, संयम ना करें पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से, तो हम आत्मिक दौड़ में गिर जाएँगे, फिसल जाएँगे, नहीं दौड़ पाएँगे। और पौलुस कहता है, भैया दौड़ो, आत्मिक दौड़ में दौड़ो और ऐसे दौड़ो कि जीतो। अब गलतियों उसका पांच सात में भी एक प्रश्न पूछा जाता है, मैं आपके लिए पढ़ देता हूं उसको। गलतियों उसका पांच अध्याय और सात पद, क्या लिखा हुआ है सुनिए। भाई तुम तो भली भांति दौड़ रहे थे हैं अपने मसीह जीवन में, अब किसने तुम्हें रोक दिया कि सत्य को ना मानो? हैं, किसने तुम्हें रोक दिया है? ऐसी सीख तुम्हारे बुलाने वाले की ओर से नहीं है। थोड़ा सा खमीर सारे गूंदे हुए आटे को क्या कर देता है? खमीर कर देता है। तो मेरे प्रिय भाई बहनों, आप जब मसीह दौड़ में दौड़ रहे हैं तो कभी ऐसा लगा कि यार मैं थक गया हूं, निराश हो गया हूं, खत्म हो गया, बस अब कुछ नहीं यार आगे, बस हम प्रार्थना करते थक गए, कुछ नहीं हो रहा, मैं बीमार हूं, या पता नहीं लोग मेरे ऊपर बहुत सारे कीचड़ उछालते हैं। मेरे जीवन में भी ऐसी आती हैं, हमारे जीवन में कभी-कभी ऐसी आती है प्रलोभन, और प्रभु को हम छोड़ देने की, मतलब ऐसा छोड़ दो यार इस दौड़ में, कहाँ है यार मुसीबत है। नहीं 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 भाई, तुम भली भांति दौड़ रहे थे भाई, ये जीवन में तो ऊपर नीचे गिरना पड़ना तो होता ही। अब डेविड को ले लीजिए, डेविड भी दौड़ रहा था, दाऊद है पुराने नियम में, और लेकिन वो पाप में गिर गया, है मसीह दौड़ से स्लिप हो गया, फिर भी उठ के खड़ा हो गया, बोला नहीं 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 माफ करना प्रभु, मैं गिर गया था, मैं गिर गया। ऐसे कितने लोग हैं जो मसीह दौड़ में दौड़े दौड़ते तो हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ठोकर खा करके गिर जाते हैं। और इसीलिए लिखा हुआ है, हम वापस चलेंगे पहला कुरिन्थियों उसका नौ अध्याय, कि मैं अपने शरीर को प्रभु के कंट्रोल में, पवित्र आत्मा के कंट्रोल में, नियंत्रण में लाता हूँ। और अपने शरीर को अगर कभी ऐसी इच्छा होती ना कि मैं ये काना फूसी सुनूं कान से, ये वाला अच्छा वाला जो खाना नहीं है, ड्रग है, इसको टेस्ट करूँ, पीऊं शराब और यौन संबंधी चीजों में आगे बढ़ूं, उल्टे सीधे कार्य में, एकदम से प्रार्थना करे, पवित्र आत्मा तू मेरी सहायता कर, ये मुझे मेरे मसीह दौड़ में से गिराने की कोशिश कर रहा है ये प्रलोभन। हाँ, आप करिए, प्रार्थना करिए। अब यहीं पर इसीलिए लिखा हुआ है, पौलुस लिखता है, भाई देखो ये जो दौड़ है उसमें आपको तो मुकुट मिलेगा ही मिलेगा, और ऐसा मुकुट मिलेगा जो मुरझाने का नहीं, मुरझाने का नहीं, अनंत काल का मुकुट होगा हर एक व्यक्ति के लिए। इसीलिए लिखा हुआ है छब्बीस पद में, पहला कुरिन्थियों नौ और छब्बीस में क्या लिखा है, मैं इसी रीति से दौड़ता हूं परंतु बेठिकाने नहीं, मेरे पास एक गोल है, एक लक्ष्य है, ताकि मैं उसको देख करके, सीधे देख करके, इधर उधर ना देख करके यीशु की ओर ताकते हुए उस दौड़ को दौड़ूं। अगर मैं इधर उधर देखूँगा तो भैया पक्की बात है स्लिप हो जाऊँगा और गिर जाऊँगा। हमें यीशु की ओर ताकते हुए, दुनिया की ओर ताकते हुए नहीं। अब क्या लिखा हुआ है सत्ताईस पद में, अपनी देह को मारता कूटता और वश में लाता हूं, कहीं ऐसा ना हो कि औरों को प्रचार करके मैं आप ही किसी रीति से निकम्मा ठहरूं। जी हाँ, सो यहां पर हम देखते हैं मेरे प्रियो, जो कि कहता है कि हम जो मसीह दौड़ में हमें क्रूस की ओर देखना। आप जैसे कि आप देख रहे हैं ये तीन धावक जो है उनकी निगाहें कहाँ हैं? क्रूस की ओर, जहां प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए बलिदान हो। उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए पढ़ लेता हूं इब्रानियों की पत्री और उसका बारहवां अध्याय और उसका एक और दो पद। दौड़ के बारे में है, है मसीह दौड़ के बारे में। हमारा लक्ष्य, हमारा ध्येय, हमारा गोल कोई और नहीं, प्रभु यीशु मसीह और उसका वचन। सुनिए इब्रानियों की पत्री उसका बारह अध्याय एक और दो पद। इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए हैं, तो आओ आओ हर एक रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को दूर करके। आपको कोई पाप उलझा रहा है आपके जीवन में? आंखों की अभिलाषा, शरीर की अभिलाषा, जीविका का घमंड, क्रूरता, हाँ, उल्टे सीधे विचार, अश्लीलता, कोई ऐसा पाप उलझा रहा है आपको, उस पाप को दूर करे प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य से। और वह दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है, धीरज से दौड़े। ये नहीं कि बहुत जल्दी से दौड़ रहे हो, ज्यादा जोर से दौड़ेंगे ना तो गिर भी सकते हैं।
आपने देखा होगा कि जो धावक होते हैं वो एकदम से नहीं दौड़ते बहुत जोर तेजी से, धीरे धीरे दौड़ते, क्योंकि उन्हें पता है आगे भैया थक जाएँगे तब यही काम आएगा, धीरज से हमें दौड़ना है। यीशु की ओर ताकते हुए, वचन को पढ़ते हुए हम दौड़े। हाँ, तो वह दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है, धीरज से दौड़े और विश्वास की कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहें। वो हमारा लक्ष्य है, वो हमारा ध्येय है, वो हमारा गोल है प्रभु यीशु मसीह, जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था, लज्जा की कुछ चिंता ना करके क्रूस का दुख सहा और सिंहासन पर परमेश्वर के दाहिने हाथ जा बैठा। आप समझ रहे हैं मेरे प्रियो, मसीही दौड़ में हम सब दौड़ रहे हैं, कोई पीछे है कोई आगे, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, है ना, हम मनुष्य हैं, लेकिन दौड़ते रहें, दौड़ते रहें। और एक समय ऐसा आए कि हम सब जीतेंगे। भाई जो पृथ्वी में, इस संसार में जो दौड़ होती है उसमें तो एक दो, पहला सेकंड फर्स्ट सेकंड थर्ड आता है, ठीक है, सभी तो नहीं आते फर्स्ट, लेकिन ये मसीही दौड़ में सब फर्स्ट आ सकते हैं। हाँ, यही तो खुशी की बात है, और सबको ताज मिलेगा। भाई मैं तो कोशिश कर रहा हूं, अब देखो परमेश्वर की इच्छा क्या है। आ, मैं, मैं भी कभी-कभी स्लिप हो जाता हूँ, गिर जाता हूँ मैं, और फिर, लेकिन उठ करके, उठ करके खड़ा हो जाता हूँ। अब माफी माँगता हूँ प्रभु से, प्रभु मैं गिर गया था पाप में, वहां पर आंखों की अभिलाषा, वहां पर ये पाप आ गया, प्रभु मुझे माफ कर। जैसे दाऊद भी पश्चाताप करता है भजन संहिता इक्यावन में, वैसे हम भी पश्चाताप करके फिर दौड़े, फिर दौड़े और दौड़ते रहे यीशु की ओर ताकते हुए। तो हमारा मन, तन, पूरा व्यक्तित्व प्रभु यीशु मसीह के प्रेम में, परमेश्वर के वचन में भरा रहे, पवित्र आत्मा में भीग जाए, ताकि हम अच्छी दौड़, अच्छी तरह से दौड़कर उसको प्राप्त करें। वो मुरझान, बिना मुरझाने वाला मुकुट, अनंत काल का मुकुट हम पा सके। सो भाइयों बहनों, आइए इन तीन धावकों के साथ हम भी दौड़ते रहें और निराश न हो। यदि कोई गिर भी जाता है तो हम दूसरे जो विश्वासी हैं उसको उठाएं, इनकरेज करें, ठीक है। और इस प्रकार से आत्मिक दौड़ में इनकरेज करते हुए, प्रोत्साहन देते हुए, एक दूसरे के हाथ में हाथ डाल करके प्रभु यीशु मसीह की ओर ताकते हुए मसीह दौड़ में दौड़ते रहें और वो इनाम हम प्राप्त करेंगे। आमीन।